नमस्कार दोस्तों, kalam academy के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है, अभिनंदन है। दोस्तों, हमारा ये जो Reet प्रीवियस पेपर एनालिसिस जो सेशन चल रहा है, उसमें आज हमारी जो क्लास हो रही है वह Sanskrit शिक्षण का जो चौथा पार्ट चल रहा है, उसमें हमने दृश्य श्रव्य सामग्री या shikshan sahayak samagri जो है उसके बारे में <clears throat> उसके जो हमने जो टॉपिक हैं वो लिए हैं और इनमें Reet और आरटेट की परीक्षा में जो जो प्रश्न आए हुए हैं इन दृश्य श्रव्य उपकरणों से संबंधित उनकी हम व्याख्या कर रहे हैं। पिछली जो कल हमारी क्लास हुई थी उस क्लास में हमने श्यामपट से संबंधित जो प्रश्न थे उनकी चर्चा की थी। और देखिए, दृश्य सामग्री जो हैं वे दृश्य सामग्री कौन-कौन सी थी उनके बारे में कल हमने चर्चा की थी। हम उनसे संबंधित और बाकी के जो प्रश्न हैं आज हम उन पर चर्चा करते हैं। तो एक नज़र कल जो हमने पढ़ा था उस पर डाल लेते हैं, फिर उसके बाद हम आगे के जो प्रश्न आए हैं और जो बाकी की जो दृश्य सामग्रियां हैं वे कौन-कौन सी हैं उनके ऊपर चर्चा करते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं क्लास की ओर। कल हमने जो पढ़ा था उनमें हमने <clears throat> जो श्यामपट से संबंधित जो प्रश्न थे उनकी चर्चा की थी। प्रश्न हमने ये कहा था दृश्य साधना नाम सर्वोत्तम साधनम वर्तते, जो कि 2017 में आया हुआ प्रश्न है। दृश्य साधनों में सर्वोत्तम साधन कौन सा है, तब हमने कहा था श्याम फलकम। <clears throat> उसके बाद अपन ने ये कहा कि दूसरा प्रश्न जो था वो था परंपरागत सहायक उपकरणम अस्ति, जो 2012 और 2015 दोनों एग्जाम में आया हुआ प्रश्न है कि परंपरागत सहायक उपकरण कौन सा है, तब भी उसके लिए अपन ने ये कहा था श्यामपट। उसके बाद <clears throat> अगला जो प्रश्न है आज का वो प्रश्न ये है, Sanskrit अध्यापकस्य अभिन्नम मित्रम अस्ति, 2015 में आया हुआ प्रश्न है। Sanskrit अध्यापकस्य, Sanskrit अध्यापक का अभिन्नम मित्रम अस्ति, अभिन्न मित्र है। Sanskrit अध्यापक का अभिन्न मित्र क्या है? <clears throat> मतलब आप ऐसे कहें कि कक्षा में शिक्षक जो होता है उसका परम मित्र, सच्चा मित्र, सच्चा सहायक जो है वह कौन होता है? श्यामपट, चार्ट, चित्र और मानचित्र। देखिए ये सभी के सभी जो ऑप्शन आ रहे हैं वो कौन से उपकरण हैं? दृश्य उपकरण हैं।
अर्थात ऐसे उपकरण जिनको देख करके, जिनके द्वारा विषय वस्तु को दिखाकर उसका अधिगम किया जाए, वे दृश्य उपकरण कहलाते हैं। अब यहाँ पर श्यामपट्ट, चार्ट, चित्र और मानचित्र सभी दृश्य उपकरण हैं। इन सभी दृश्य उपकरणों में शिक्षक का अभिन्न मित्र कौन सा माना गया है, ये पूछा है। तो देखिए, कल जब हम श्यामपट्ट की चर्चा कर रहे थे उस समय हमने ये कहा था कि श्यामपट्ट जो है वो दृश्य साधनों में सर्वोत्तम साधन है और श्यामपट्ट जो है वह शिक्षक का मित्र, शिक्षक का आईना कहलाता है। तो प्रश्न भी यही था कि शिक्षक का अभिन्न मित्र कौन है, तो हमने श्यामपट्ट की चर्चा की थी। तो अपना आंसर क्या होगा? श्यामपट्ट। अब इसके अलावा इसके अलावा और जो सामान्यतः दृश्य सामग्रियां हैं, जैसे हम बात करें कि चार्ट है, चित्र है, मानचित्र है, रेखा चित्र है, ये जो चित्र हैं, ये जो उपकरण हैं, इनके अलावा यांत्रिक दृश्य उपकरण जो होते हैं, जैसे आप ऐसे कह सकते हैं चित्र विस्तारक यंत्र है, उन्नत शीर्षक प्रेक्षिपा प्रेक्षिपा है, ठीक है, आकृति विस्तारक यंत्र है। तो ये जो बाकी के और जो यांत्रिक दृश्य साधन हैं वे कौन कौन से हैं, तो हम ऐसे कहें दृश्य साधन जो बचे हुए हैं श्यामपट्ट के अतिरिक्त, आज हम उनकी चर्चा करते हैं। तो ध्यान देंगे, <clears throat> सबसे पहले हम बात करते हैं चित्र की। ये भी एक कौन सा उपकरण है? दृश्य उपकरण। चित्र भी एक दृश्य उपकरण है, ठीक है। संस्कृत शिक्षण को रोचक व सुग्राह्य बनाने के लिए शिक्षक रंगीन व आकर्षक चित्रों का प्रयोग कर सकता है। ये भी एक दृश्य है। मतलब यहाँ पर जैसे कई शब्द आ जाएं, जैसे कई ऐसे जैसे सस्कह शब्द लिखा है, अजा शब्द लिखा है, कपोता शब्द लिखा है, ऐसे जो शब्द आ रहे हैं और जिनका बालक अर्थ ग्रहण नहीं कर पा रहा है, तो सामान्यतः उनसे संबंधित जो चित्र हैं वे चित्र दिखा करके फिर उस विषय वस्तु को स्पष्टीकरण किया जा सकता है। यहाँ पर जो चित्र हों वे प्राय रंगीन हों। रंगीन अगर चित्र हैं तो जो शिक्षण कार्य है वह रोचक बनता है और छात्र स्वतः ही उस चित्र को पहचान करके फिर उससे संबंधित जो शब्द है उन शब्दों का अर्थ ग्रहण कर लेता है। तो अपन ऐसे कहें, चित्र के माध्यम से अमूर्त वस्तु अथवा उसकी संकल्पना मूर्तिमान हो उठती है। ये बात विशेष इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आपके प्रश्न आते हैं अक्सर। और प्रश्न एक है किनके माध्यम से, प्रश्न ये आता है किनके माध्यम से अमूर्त वस्तुओं की संकल्पना मूर्तिमान हो सकती है, तो आपका आंसर क्या होगा? चित्र के माध्यम से, चित्रों से। तो ध्यान दें, चित्रों के माध्यम से अमूर्त वस्तु अथवा उसकी संकल्पना जो है वो मूर्तिमान हो उठती है। मान लीजिए आपको किसी विषय वस्तु के बारे में बताया, <clears throat> जैसे हम जैसे कि आप कहेंगे हिमालय से संबंधित पाठ है। अब यदि हम हिमालय पाठ बता रहे हैं तो छात्र को उस हिमालय की आकृति के विषय में बता रहे हैं, हिमालय के बारे में बता रहे हैं। और यहाँ जब बालक ने उसने कल्पना की कि यार हिमालय कैसा होगा कैसा नहीं होगा, उसको छात्रों के सामने एक मूर्ति के रूप में प्रस्तुत करने के लिए शिक्षक उसी का हिमालय का चित्र बालकों के सामने प्रस्तुत कर दे। जैसे कि हिमालय की भौगोलिक स्थिति या उसके क्षेत्र के विषय में कुमार संभव में कालिदास ने कहा है, अस्त्युत्तर श्याम दिशि देवतात्मा हिमालयो नाम नगाधिराजः, अस्त्युत्तर श्याम दिशि देवतात्मा हिमालयो नाम नगाधिराज पूर्वाप्रौ तोय निधि वगाहे पृथिव्य स्थित पृथिव्या स्थित मानदंड है। ठीक है, अपन ने ये कहा कि ये जो श्लोक है उसके माध्यम से हिमालय की स्थिति के बारे में वर्णन किया गया है। तो यहाँ पर बालक हिमालय के बारे में सोचे कि यार इसका आकार कैसा होगा कैसा नहीं होगा, तो उसकी जो संकल्पना है, जो अमूर्त संकल्पना है, उसको मूर्ति के रूप में स्पष्ट करने के लिए अर्थात हिमालय का चित्र प्रस्तुत करके फिर बालक को दिखा दिया जाए। तो इस आधार पर हम कह सकते हैं कि जो अमूर्त संकल्पना होती है वही मूर्तिमान हो उठती है। किन के माध्यम से? चित्रों के माध्यम से। इसके साथ ही हम कह सकते हैं <clears throat> अक्षर ज्ञान के लिए चित्र प्राथमिक स्तर से ही बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका होती है। प्राथमिक स्तर पर बालकों को अक्षर ज्ञान कराना हो, शब्द ज्ञान कराना हो, जैसे कि आप वर्णमाला आदि पढ़ते हैं उस समय भी आपने देखा होगा कि वर्णों के साथ उनके चित्र होते हैं, तो ये प्राथमिक स्तर पर भी उपयोगी है। छात्रों के शब्द भंडार में वृद्धि होती है और कठिन शब्दों के अर्थ को स्पष्ट करने में भी चित्र सहायक होते हैं। जैसे कि इसमें हम ये सारी बातें देख सकते हैं। जैसे मान लीजिए क वर्ण का ज्ञान कराना था, अपन ने कहा <clears throat> कि प्राथमिक स्तर पर अक्षर ज्ञान कराने के लिए क वर्ण का ज्ञान कराना है तो क के साथ में उस क के लिए कोई कपोत ये शब्द बोल दिया, ठीक है। अब क के साथ क शब्द भी बोल दिया और इस शब्द को बताने के लिए, इसका अर्थ स्पष्ट कराने के लिए इसके लिए चित्र भी ले लिया, तो दोनों बातें होगी। चित्र के द्वारा वर्ण ज्ञान करवाएं और उसके साथ यदि कोई शब्द भी बता रहे हैं तो एक तो बात नवीन कठिन शब्द आ गया तो उसका अर्थ ज्ञान हो जाएगा। दूसरी बात, अगर वर्ण का अक्षर ज्ञान कराने के लिए अगर चित्र का प्रयोग करें फिर उसके साथ किसी शब्द को बोल रहे हैं तो शब्द भंडार में वृद्धि भी होगी। तो दोनों बातें आप यहाँ स्पष्ट कर सकते हैं। क्या, एक तो अक्षर ज्ञान के लिए महत्वपूर्ण है और दूसरी हम कहें छात्रों के शब्द भंडार में वृद्धि करने के लिए भी ये विकसित इंपॉर्टेंट है, महत्वपूर्ण है। तीसरी बात यदि आप कहें तो ये भी कह सकते हैं छात्रों के समक्ष जो कठिन शब्द आ रहे हैं, जैसे पढ़ाते पढ़ाते छात्र के समक्ष सशक शब्द आ गया। <clears throat> अब मान लीजिए छात्र सशक शब्द का अर्थ जो है वो समझ नहीं पा रहा, तो सशक खरगोश को कहते हैं, तो सशक के लिए सशक का चित्र लेकर के फिर उसको समझा दिया जाए। इस आधार पर हम कहें तो कठिन जो शब्द हैं उन कठिन शब्दों के अर्थ को स्पष्ट करने में भी जो चित्र होते हैं वे क्या होते हैं, सहायक होते हैं। <clears throat> रचना शिक्षण करते समय अर्थात किसी चित्र को देख करके फिर उस पर रचना लिख दी जाए, ठीक, तो रचना शिक्षण करते समय भी चित्रों से छात्रों से रचना कार्य करवाया जा सकता है। इससे छात्रों में निरीक्षण शक्ति और विश्लेषण शक्ति इनका विकास होता है, ये छात्र में प्रवृत्त होती हैं, जागृत होती हैं। आप साथ ही कह सकते हैं कि चित्रों का जब उपयोग करें तो ऐसे समय कौन-कौन सी सावधानी शिक्षक को रखनी चाहिए, तो ध्यान दें, चित्र विषय वस्तु से संबद्ध हो। पहली बात हो, जिस विषय वस्तु को बालक को पढ़ाया जा रहा है, जो विषय वस्तु बालक को हम पढ़ा रहे हैं और जो कठिन शब्द आदि जो बालक को नहीं समझ में आ रहे उसका हमें अर्थ ज्ञान कराना है, तो वो जो चित्र शिक्षक प्रस्तुत कर रहा है वे चित्र जिस विषय वस्तु का स्पष्टीकरण करना हो उसी से संबंधित होने चाहिए, पहली बात। दूसरी बात, चित्र जो है वो रंगीन होने चाहिए, आकर्षक होने चाहिए। चित्रों का आकार कक्षोचित होना चाहिए, कक्षोचित कक्षा के उचित, अर्थात न तो अति विस्तृत होने चाहिए और न ही अति लघु होने चाहिए, छोटे होने चाहिए। तो कक्षा के आकार के अनुसार ही चित्रों का आकार होना चाहिए। कक्षा में इन चित्रों को टांगने की एक उचित व्यवस्था होनी चाहिए। उचित व्यवस्था ऐसी होनी चाहिए कि इस स्थान पर चित्र को रखा जाना चाहिए, टांगा जाना चाहिए, लटकाया जाना चाहिए, जहां सभी छात्र उस चित्र को देख सकें। तो अपन ऐसे कहें कि चित्र टांगने की व्यवस्था उचित हो जिससे कि सभी छात्र आसानी से उस चित्र को देख सकें। चित्र स्पष्ट होने चाहिए व आकर्षक होने चाहिए। चित्रों में सुस्पष्टता, कलात्मकता, प्रभावात्मकता व शुद्धता होनी चाहिए। प्रभावकता, प्रभावात्मकता, अर्थात छात्र चित्र जो हैं वो प्रभाव उत्पन्न करने वाले होने चाहिए, प्रभावी होने चाहिए। तो इन <clears throat> इन चित्रों के माध्यम से इस प्रकार ये जो चित्र अपन दृश्य सामग्री की हम बात करें तो चित्रों के माध्यम से भी छात्रों को जो विषय वस्तु है उसको समझाया जा सकता है, अर्थात चित्रों के द्वारा भी जो अधिगम करने में सहायता मिलती है। तो ये दूसरा दृश्य साधन श्यामपट्ट के बाद में हम बात करें थे चित्र की। इसी प्रकार अगले की हम बात करें तो मानचित्र। <clears throat> मानचित्र, अब मानचित्र जो है वह भी एक क्या है, दृश्य उपकरण है। मानचित्र भी एक दृश्य उपकरण है। अब मानचित्र का प्रयोग क्यों किया जाता है? <clears throat> जैसे अभी हमने हिमालय का उदाहरण लिया था। अब हिमालय भारत देश में कहाँ पर स्थित है, उसकी भौगोलिक स्थिति यदि हमें बतानी है तो ऐसे समय वहां पर मानचित्र का प्रयोग किया जाता है। दूसरी बात, मान लीजिए कोई ऐतिहासिक स्थल है और उस ऐतिहासिक स्थल की उस मानचित्र में भौगोलिक स्थिति कहाँ है उसको छात्रों को स्पष्ट करने के लिए भी मानचित्रों का प्रयोग किया जाता है। जैसे कि हम प्रा, हम प्राचीन काल में जैसे Sanskrit से संबंधित जो विश्वविद्यालय आदि की जहाँ बात करें तो हम जैसे आप तक्षशिला की बात करें, नालंदा की बात करें, विक्रमशिला, ये जो विश्वविद्यालय हुए हैं, यूनिवर्सिटीज़ हुई हैं, उनसे सम, उनकी भौगोलिक स्थिति कि वे कहाँ पर हैं, कौन से स्थान पर हैं, इन सब का अध्ययन, उनका स्पष्टीकरण अगर बालक को करवाना है तो फिर वहाँ पर शिक्षक जो है वह मानचित्र का प्रयोग कर सकता है। तो ध्यान दें, मानचित्रों Sanskrit भाषा शिक्षण करते समय छात्रों को किसी नगर की ऐतिहासिक तथा भौगोलिक स्थिति समझाने के लिए मानचित्रों का प्रयोग किया जा सकता है। जैसे तक्षशिला है, नालंदा है, विक्रमशिला है आदि की स्थिति दर्शाने हेतु। जैसे आप यहाँ देखेंगे कि तक्षशिला <clears throat> जैसे कि वर्तमान में वर्तमान में पाकिस्तान का जो पंजाब क्षेत्र है उसमें जो रावलपिंडी है वहाँ पर तक्षशिला स्थित है। जैसे कि आपने देखा हो, आपने ये सुना होगा, जब हम व्याकरण पढ़ते हैं तो जब व्याकरण के त्रिमुनि की जहाँ चर्चा आती है तो वहाँ पर अपने पास एक नाम आता है पाणिनि। और पाणिनि अपन ऐसे कहते हैं कि ईसा पूर्व 500 में, ईसा पूर्व 500 में पाणिनि हुए माने हैं। अब इन्होंने जो विधिवत रूप से शिक्षा ग्रहण की थी, विधिवत रूप से जो शिक्षा ग्रहण की थी वो कहाँ की थी? तक्षशिला में ही की थी। और तक्षशिला के बारे में प्राय ऐसे सुना जाता है कि तक्षशिला कि राम का जो अनुज था, भगवान राम के जो अनुज थे भरत, और भरत का पुत्र था तक्ष, और उस तक्ष ने ही इस विश्वविद्यालय की स्थापना करी बताओ है। इसलिए आधार पर अपन ये कहते हैं ये तक्षशिला जहाँ पर पाणिनि ने, ये ईसा पूर्व 700 की बात है जो इसकी स्थापना हुई थी, और पाणिनि ने ईसा पूर्व 500 जो उनका जन्म हुआ था, इन्होंने विधिवत रूप से यहीं पर शिक्षा ग्रहण की थी तक्षशिला में। तो तक्षशिला की जैसे अब भौगोलिक स्थिति बतानी हो तो मानचित्र का प्रयोग करते हुए फिर तक्षशिला को दर्शा दिया जाए कि तक्षशिला कहाँ पर है। ठीक इसी प्रकार बिहार में <clears throat> Nalanda और विक्रमशिला, ये जो दो विश्वविद्यालय हैं, इनकी भौगोलिक स्थिति बतानी है तो इस आधार पर मानचित्रों का प्रयोग किया जा सकता है। जैसे कि आप देखेंगे कि ये तक्षशिला थी, वो इस यहाँ पर ये जो तक्षशिला आप देख रहे हैं, तक्षशिला विश्वविद्यालय इस रूप में, और ठीक ऐसे ही अगर हम बात करें तो ये नालंदा विश्वविद्यालय और ये जो है विक्रमशिला विश्वविद्यालय थे। तो इन सबको दर्शाने के लिए मानचित्र, इनकी भौगोलिक स्थिति कहाँ पर है और कहाँ पर नहीं है, इनको दर्शाने के लिए हम मानचित्र का प्रयोग कर सकते हैं। अब उसके बाद इनसे संबंधित जो प्रश्न है, चित्र और मानचित्र से संबंधित जो प्रश्न है, पहले उनकी चर्चा कर लेते हैं। अब देखो प्रश्न ये आया था <clears throat> आरटेट 2012 में आया हुआ प्रश्न था, आप ध्यान देंगे।
कई किनके द्वारा अमूर्त वस्तुनः संकल्पना, अमूर्त वस्तुओं की संकल्पना मूर्तिमती भवती, मूर्तिमती होती है, मूर्तिमान होती है। किनके द्वारा अमूर्त वस्तुओं की संकल्पना मूर्तिमान होती है? पत्रकई, पत्रक द्वारा, दंडई, दंड द्वारा, चित्रई, चित्रों द्वारा, पुस्तकई, पुस्तकों द्वारा। अब देखो यहाँ पर अपन ने जो चर्चा की थी, एक बार ध्यान देंगे, अपन ने ये कहा था कि चित्र के माध्यम से ये जो पंक्ति है, जो देखो अभी मैं थोड़ी देर पहले आपको बता रहा था कि प्रश्न यहाँ से बनते हैं, तो यहाँ से आया हुआ प्रश्न है। अपन ने ये कहा कि ये जो चित्र से संबंधित, देखो यहाँ क्या नाम दे रखा है, चित्र के माध्यम से, अर्थात चित्रों के द्वारा अमूर्त वस्तु की संकल्पना जो है वो मूर्तिमान हो उठती है। और यही आपका प्रश्न था कि चित्रों के माध्यम से, ये देखेंगे किनके माध्यम से अमूर्त वस्तु की संकल्पना मूर्तिमती होती है, तो अपना आंसर हो गया क्या, चित्र, चित्रों के द्वारा। अगला प्रश्न, कस्यापि नगरस्य भौगोलिकीं स्थितिं, किसी भी नगर की भौगोलिक स्थिति को बोधयितुम, समझाने के लिए। फिर से सुनना, प्रश्न को ध्यान से सुनना। कस्यापि नगरस्य भौगोलिकीं स्थितिं बोधयितुम, किसी भी नगर की भौगोलिक स्थिति को समझाने के लिए, उसका बोध कराने के लिए, कीदृशस्य पाठ्योपकरण, पाठ्योपकरणस्य, कैसे, कौन से पाठ्य उपकरण का प्रयोग है करनी है, प्रयोग करना चाहिए। 2012 में आया हुआ प्रश्न है कि किसी नगर की भौगोलिक स्थिति को समझाने के लिए किस उपकरण का प्रयोग करना चाहिए। ये प्रश्न 2012 में आया था और यही प्रश्न रिपीट हुआ है, ध्यान देंगे 2017 में। और ये बताया कि Sanskrit भाषा शिक्षण है, बस ये शब्द जोड़ दिया, Sanskrit भाषा शिक्षण में नगरस्य भौगोलिकीम स्थितिम, नगर की भौगोलिक स्थिति को अवगंतुम, समझने के लिए कस्य अधिगम साधनस्य, किस अधिगम साधन का प्रयोग है कर्तुम शक्यते, प्रयोग कर सकते हैं। प्रश्न की भाषा से ली, दो चार शब्द अलग बोले, बाकी आप यहाँ देखेंगे यही प्रश्न था कि नगर की भौगोलिक स्थिति को समझाने के लिए, और यहाँ पर है नगर की भौगोलिक स्थिति को समझने के लिए। बस सेम टू सेम प्रश्न है। यहाँ पर कौन से पाठ्य उपकरण का प्रयोग करना चाहिए, यहाँ पर कौन से अधिगम साधन का प्रयोग करना चाहिए। अब जो आंसर है वो देखेंगे। मानचित्रस्य, पत्रकस्य, रेखाचित्रस्य, पुस्तकस्य। यहाँ जो ऑप्शन थे मानचित्रस्य, रेखाचित्रस्य, पत्रकस्य, श्यामपट्टस्य। अब यहाँ पर देखो अंतर सिर्फ इतना था, इधर पुस्तक नाम है और इधर श्यामपट्ट नाम है, बाकी तीन ऑप्शन सेम टू सेम थे। अब हमारा जो आंसर है वो क्या होना था, प्रश्न ये था कि भौगोलिक स्थिति को, अगर नगर की भौगोलिक स्थिति समझानी है तो फिर कौन से दृश्य सर्वे, जो कौन सा उपकरण है उसका आप प्रयोग करेंगे, तो अपना आंसर होगा मानचित्रस्य। तो यहाँ आंसर क्या होगा, मानचित्रस्य। देखो इसको हमने यहाँ पढ़ा था, एक बार ध्यान देंगे वापस। अपन ने मानचित्र में कहा कि किसी नगर की ऐतिहासिक तथा भौगोलिक स्थिति, ये प्रश्न आया था सेम टू सेम। और प्रश्न ये था किसी नगर की भौगोलिक स्थिति को समझाने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है, तो आंसर था मानचित्र, मानचित्रों का प्रयोग किया जा सकता है। तो आंसर क्या होगा, मानचित्र, <clears throat> मानचित्रों का। तो ये अपन ने प्रश्न पढ़ा कि किसी नगर की भौगोलिक स्थिति को समझाने के लिए कौन से उपकरण का प्रयोग करना चाहिए, तो आंसर होगा मानचित्र। इसके अलावा और जो दृश्य सामग्री है उनकी हम बात करते हैं। अगली जो दृश्य उपकरण है रेखा चित्र, दृश्य उपकरण, ये भी कौन सा उपकरण है, दृश्य उपकरण है। रेखा चित्र की हम बात करते हैं तो रेखाओं के द्वारा रेखाएं खींच करके फिर किसी चित्र को बनाना वो होता है रेखा चित्र। या आप ऐसे कह सकते हैं जैसे आप <clears throat> कभी किसी चलचित्र फिल्म आदि में देखते हैं तो किसी आर्टिस्ट के द्वारा, किसी कलाकार के द्वारा जो स्केच बनाए जाते हैं तो स्केच रेखाओं के माध्यम से ही बनते हैं, तो रेखा चित्र को हम स्केच भी कह सकते हैं। अंग्रेजी भाषा में हम कहें तो इसका क्या कहते हैं, स्केच, अर्थात जहाँ पर रेखाएं खींच करके फिर किसी चित्र को बनाया जाए वो होता है रेखा चित्र। ठीक है, तो रेखाओं द्वारा आकृति प्रदान करके किसी विषय वस्तु को स्पष्ट किया जा सकता है, उसे हम रेखा चित्र कहते हैं। चित्र, प्रतिकृति आदि के प्रभाव में अध्यापक इनका प्रयोग भाषा शिक्षण में कर सकता है। <clears throat> इनके अभाव में करेंगे आप, यहाँ प्रभाव नहीं है, यहाँ अभाव है, अर्थात जहाँ चित्र प्रकृति आदि का अभाव हो ऐसी कंडीशन में रेखा चित्रों का प्रयोग करते हुए फिर भाषा शिक्षण करवाया जा सकता है। <clears throat> किसी बिंदु का वर्गीकरण दर्शाने में भी रेखा चित्र सहायक होते हैं, जैसे व्याकरण शिक्षण करते समय संधि, समास, प्रत्यय, उपसर्ग आदि का भेद दर्शाने के लिए पाठ में आए ऐसे शब्द जो आकृतियों से संबंधित हों। जैसे मान लीजिए या तो कोई आकृति से संबंधित कोई हो, जैसे अपन ने यहाँ कहा है त्रिभुजाकार है, अपन ने कहा वर्गाकार है, या अपन ऐसे कहें कि ये जैसे गोलाकार या वृत्ताकार है, तो या तो आप ऐसे कहें कि किसी आकृति को समझाने के लिए रेखा चित्र बनाने, या अपन कैसे कहते हैं, जैसे मान लीजिए अपन ने ये कहा संधि और इसके हम क्या समझा रहे हैं बालक को भेद, तो इसके लिए जैसे ये जो चित्र, ये रेखाएं खींच करके फिर उसका भेद बनाया जा रहा है। जैसे अपन ने कहा अच संधि, हल संधि, अपन ने कहा विसर्ग संधि, तो भेद समझाने के लिए जो रेखाएं खींची जाती हैं फिर जो स्पष्टीकरण किया जाता है तो हम उसे भी कह सकते हैं रेखा चित्रों। ठीक है, जैसे आयताकार, वृत्ताकार, गोलाकार आदि आकृतियों को स्पष्ट करने के लिए साथ ही आप कह सकते हैं संधि, समास आदि से संबंधित जो भेद हैं, इन भेदों को दर्शाने के लिए भी जो रेखा चित्र आदि बनाए जाते हैं वे कहलाते हैं रेखा चित्रों। ठीक, उसके बाद आगे की हम चर्चा करें चार्ट की। <clears throat> Chart की हम बात करें तो देखो जिस प्रकार रेखा चित्र, तो रेखा चित्र सामान्यतः श्यामपट आदि पर बनाया जाता है, हम सीधे ऐसे कहें, या अब चार्ट की जहां बात करते हैं तो चार्ट में भी सेम उसी के प्रकार ये प्रयुक्त होते हैं। कैसे? आप ऐसे कहेंगे किसी विषय वस्तु का तुलनात्मक अध्ययन करवाने के लिए शब्द रूप तथा धातु रूपों का विभिन्न विभक्तियों में स्वरूप बताने की दृष्टि से समास, संधि, प्रत्यय, उपसर्ग, कारक आदि का ज्ञान प्रदान करने के लिए चार्ट का प्रयोग किया जाता है। जैसे आप ये संधि की बात करें, <clears throat> ठीक है, अब संधि से संबंधित उससे संबंधित ये सा कोई चार्ट बना करके फिर उसके बाद में तुलनात्मक अध्ययन करवाया जाए। जैसे संधि आ गई, फिर संधि के साथ में आप ऐसे कहें जैसे उसके एक एक उदाहरण ले लिए, फिर उन उदाहरणों के माध्यम से तो ये तुलनात्मक अध्ययन करवाते, फिर ये इस रूप में जो चार्ट बना करके बालकों को शिक्षण कार्य करवाया जाए उसे कहते हैं हम चार्ट। जैसे आप यहाँ वर्णमाला की बात करते हैं, वर्णमालाओं का तुलनात्मक अध्ययन करवाने के लिए ह्रस्व स्वर कौन से हैं, दीर्घ स्वर कौन से हैं, संयुक्त स्वर कौन से हैं इस रूप में, या अनुस्वार विसर्ग क्या है, व्यंजन वर्ण कौन से हैं, व्यंजन वर्ण में स्पर्श कौन से हैं, अंतस्थ कौन से हैं, ऊष्म कौन से हैं, इन सब का वर्गीकरण करते हुए फिर जो शिक्षण कार्य करवाया जाए या जो उपकरण काम में लिया जाए वर्गीकरण करने के लिए तुलनात्मक अध्ययन हेतु, उसे आप क्या नाम देंगे, चार्ट। तो चार्ट में भी देखो विषय वस्तु को देख करके ही फिर उसका अधिगम किया जाता है, स्पष्टीकरण किया जाता है। अतः हम ऐसे कह सकते हैं चार्ट भी एक क्या है, दृश्य उपकरण है। ठीक है, चार्ट के बाद में यदि हम अगले की बात करें तो आप ऐसे कह सकते हैं मॉडल या प्रतिरूप। किसी जो ऐसी विषय वस्तु, ऐसी विषय वस्तु जो आकार में बहुत बड़ी हो, या आप ऐसे कहें जो विद्यालय से बहुत दूर हो और फिर उसका हम बालकों को स्पष्टीकरण करवाना हो तो उससे संबंधित उसी के हूबहू नकल के हुए कोई आप मॉडल जो है छात्रों के समक्ष प्रस्तुत कर दें। जैसे कि ग्लोब, ताजमहल आप ऐसे देख रहे हैं, तो ऐसे संबंधित जो, जो आकार में बड़े हों या दूर हों और वो कक्षा कक्ष में प्रस्तुत नहीं किए जा सकते, तो उनके हूबहू शक्ल जो है वो उनकी नकल करते हुए फिर उनके जो मॉडल बना करके कक्षा में प्रस्तुत कर दिए जाए, उसे कहते हैं प्रतिरूप या मॉडल। तो आप कहें किसी वस्तु की उपयुक्त व सुविधाजनक इस दृष्टि से की गई नकल, हूबहू की गई नकल क्या होती है, प्रतिरूप होती है, मॉडल होती है।
आकार में बड़ी व दूर होने के कारण कई वस्तुओं, स्थानों तथा साधनों तथा स्थलों का कक्षा कक्ष में प्रदर्शन संभव नहीं है, इसलिए उनके प्रतिरूप कक्षा में छात्रों के समक्ष प्रस्तुत किए जाते हैं, जैसे कि आप ताजमहल, हवा महल, ग्लोब आदि। जैसे कि अभी देखो, अगर इसको समझने के लिए हम दूसरे तरीका लें तो अभी हमने जो मानचित्र में भौगोलिक स्थिति के साथ में नालंदा, तक्षशिला, विक्रमशिला, इनका नाम लिया था। यदि मान लीजिए उनको ही दिखाना हो कि नालंदा उसकी आकार आकृति कैसी है, तक्षशिला कैसा है, विक्रमशिला कैसा है, यदि उनके आकार दिखाने हैं तो उनके जो मॉडल हैं, जैसे अभी हमने चित्र के माध्यम से दिखाया था उनको मानचित्र में, तो उनके मॉडल भी यहाँ प्रस्तुत करके फिर बालकों को शिक्षण कराया जा सकता है। ठीक है, तो ये <clears throat> model या प्रतिरूप की बात हुई। उसके बाद हम कह सकते हैं पाठ्य पुस्तक। पाठ्य पुस्तक बहुत ही महत्वपूर्ण दृश्य साधन है और आप ऐसे कह सकते हैं पाठ्य पुस्तक तो शिक्षण का आधार है। वर्तमान में पाठ्य पुस्तकों के माध्यम से कक्षा कक्ष में शिक्षक शिक्षण कार्य कराते हैं, तो आप ऐसे कह सकते हैं शिक्षण का जो आधार है वो क्या है, पाठ्य पुस्तक। पाठ्य पुस्तक ही शिक्षण का क्या होती है, आधार होती है। शिक्षण उद्देश्यों की पूर्ति, मूल्यांकन, पाठ नियोजन, पठितांशों की पुनरावृत्ति, गृह कार्य, वाचन आदि के लिए पाठ्य पुस्तक एक महत्वपूर्ण दृश्य सामग्री है। तो आप ऐसे कहेंगे पाठ्य पुस्तक जो है वह भी कौन सा उपकरण है, यह एक दृश्य उपकरण है। पाठ्य पुस्तक भी एक दृश्य उपकरण है और ये एक ऐसा उपकरण है जिसके द्वारा शिक्षक की सहायता के बिना भी प्रौढ़ व्यक्ति जो हैं वे आसानी से शिक्षण कार्य कर सकते हैं। इस आधार पर कहें। अब पाठ्य पुस्तक का शिक्षण में क्या उपयोग है, इसका क्या महत्व है, तो आप इसके लिए ये कह सकते हैं कि शिक्षक का कार्य सरल हो जाता है। पाठ्य पुस्तक द्वारा अगर शिक्षण कार्य करवाया जाए तो शिक्षण कार्य है वो कैसा हो जाता है, सरल हो जाता है। दूसरी बात हम ऐसे कहें, मार्गदर्शन हेतु सहायक होती है। पाठ्य पुस्तक शिक्षक का खुद का मार्गदर्शन करने में और शिक्षक को छात्रों को मार्गदर्शन देने हेतु उसमें सहायक सिद्ध होती है। तीसरी बात हम कह सकते हैं, जो अव्यवस्थित ज्ञान है उस अव्यवस्थित ज्ञान को व्यवस्थित करने में भी पाठ्य पुस्तक उपयोगी है, सहायक है। आप ऐसे कहें, जो पाठ हमने पढ़ लिया तो पढ़े गए पाठ का स्मरण करने के लिए भी पाठ्य पुस्तक है, सहायक है। इसी प्रकार आप ऐसे कहें, कक्षा शिक्षण के जो दोष हैं उन दोषों को दूर करने के लिए भी जो पाठ्य पुस्तक है वह सहायक है। तो अगला जो दृश्य उपकरण है वह पाठ्य पुस्तक। उसके बाद अगले की हम चर्चा करें तो आप ऐसे कह सकते हैं संग्रहालय। संग्रहालय क्या होते हैं? संग्रहालय देखो, संग्रहालय जो शब्द है वो बना ही दो शब्दों से है। आप इसका विच्छेद करेंगे तो ऐसे होगा, संग्रह धन आलय है, ठीक है, संग्रह धन आलय, संग्रह यानी एकत्रित, आलय यानी स्थान, अर्थात दुर्लभ, प्राचीन व दुर्लभ वस्तुएं जिनको एक जगह एकत्रित करके रख दिया गया हो उस स्थान को कहा जाता है संग्रहालय। ठीक है, अर्थात जहां पर हम वस्तुओं को एकत्रित करके फिर एक स्थान पर रखते हैं, फिर उनकी प्रदर्शनी आदि जो होती है उस स्थान को आप कहते हैं संग्रहालय। जैसे कि आप ऐसे कहेंगे, ऐसा स्थान जहां विविध वस्तुओं को एकत्रित करके रखा गया हो उसे ही हम क्या कहते हैं, संग्रहालय कहते हैं। विभिन्न प्रकार की वस्तुओं को एक साथ रखा जाता है उसे संग्रहालय कह सकते हैं। ये जो वस्तुएं होती हैं, जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं कि ये संग्रहालय के रूप में विभिन्न वस्तुएं हैं, प्राचीन दुर्लभ वस्तुएं जिनको एक जगह इकट्ठा करके फिर रखा गया हो उसे आप संग्रहालय कहते हैं। ये जो वस्तुएं होती हैं वे प्राचीन व दुर्लभ हो सकती हैं। और Sanskrit भाषा शिक्षण में संग्रहालयों का प्रयोग कहाँ होता है? Sanskrit भाषा शिक्षण जब करवाना हो उस समय इन संग्रहालयों का प्रयोग कहाँ है? तो जहाँ पांडुलिपि, भुर्जपत्र, ताड़पत्र ऐसे थे, उन पर जो पांडुलिपियाँ लिखी थी जो वर्तमान में दुर्लभ से दिखाई देती है, उनको प्रदर्शनी करने के लिए, उनको दिखाने के लिए और फिर विषय वस्तु का स्पष्ट करने के लिए संग्रहालयों का प्रयोग होता है। तो आप ऐसे कह सकते हैं कि Sanskrit भाषा शिक्षण करते समय प्राचीन दुर्लभ ग्रंथ जो हैं उनकी पांडुलिपियों के संग्रहालयों का साक्षात दर्शन करवा करके फिर इनका लाभ उठाया जा सकता है, अर्थात बालकों को शिक्षण कार्य कराया जा सकता है। यहाँ Sanskrit शिक्षण में जहाँ संग्रहालयों का प्रयोग होता है वहाँ ताड़पत्र, बुर्जपत्र आदि जो हैं वे पांडुलिपियाँ यहाँ पर सुरक्षित मिलती हैं। इसलिए ऐसे संग्रहालयों को दिखा करके फिर बालकों के लिए Sanskrit शिक्षण कार्य करवाया जा सकता है। उसके बाद संग्रहालय के बाद यदि अगले सामग्री की, दृश्य सामग्री की हम बात करें तो बुलेटिन बोर्ड, ये प्रश्न आ चुका है ऑलरेडी कि निम्न में से दृश्य सहायक सामग्री कौन सी है, तो बुलेटिन बोर्ड जो प्रश्न था, जो आंसर था बुलेटिन बोर्ड। बुलेटिन बोर्ड क्या होता है? जैसे ये श्यामपट्ट के समान ही होते हैं, लेकिन इसमें अंतर क्या है कि ये जो बोर्ड होते हैं इन बोर्डों पर आप ऐसे कहेंगे कि कोई प्लाईवुड या मजबूत गत्ते का बना होता है। जैसे कि आप पीछे आप ये जो सूचना पट्ट, सूचना जहाँ पर ड्राइंग पिन के द्वारा चिपी हुई उनके पीछे का जो पार्ट देख रहे हैं वो किसी गत्ते का या किसी प्लाईवुड का बना हुआ होता है। फिर होता क्या है, <clears throat> आप ऐसे कहें कि प्लाईवुड या मजबूत गत्ते का होता है, इस पर प्रदर्शन करने वाली सामग्री को लगाने के लिए यहाँ ध्यान देंगे ड्राइंग पिन्स, कि जैसे ये सामग्री है मान लीजिए इनके ऊपर जो आप ये लाल नीली जो पिन देख पा रहे हैं ये ड्राइंग पिन है, इनके द्वारा जो जिस विषय वस्तु को हमें बालकों को दिखाना है, प्रदर्शन करना है, वो लगी हुई होती है। खासकर इनका प्रयोग है जो सबसे ज़्यादा सूचनाओं के लिए। तुरंत अगर मान लीजिए कोई सूचना बालकों को देनी है तो वहाँ पर ये जो अपन ने ये जो आप यहाँ देख रहे हैं ये तो सफ़ेद या काले जो <clears throat> अपने पत्रक लगा रखे हैं, ये सूचनाएं होती हैं, प्राय इन पर सूचनाएं लिखी हुई होती हैं और वे सूचनाएं फिर बालक को समझाने के लिए ही इन इन बोर्डों का प्रयोग किया जाता है, बुलेटिन बोर्डों का। दूसरी बात, बुलेटिन बोर्ड के समान ही एक बोर्ड आता है फ्लेनल बोर्ड। उसमें क्या होता है कि ये जैसे अपन का ये गत्ते की बात करें, जहां अपन मजबूत गत्ते की बात करें उसके स्थान पर प्लाईवुड पर वहां पर एक रोएदार वस्त्र होता है। तो अपन ऐसे कहें, पहले बुलेटिन बोर्ड के बारे में समझेंगे कि छात्रों की रुचि व जिज्ञासा को जागृत करने वाली सहायक सामग्री है। यह जो बोर्ड है वो प्लाईवुड या मजबूत गत्ते का बना होता है। इस पर प्रदर्शन करने वाली सामग्री को लगाने के लिए ड्राइंग पिन्स का उपयोग किया जाता है। ये सेम ही रिपीट हुआ है। तो आप ऐसे कहेंगे ड्राइंग पिन मतलब मजबूत गत्ते का मान लो या प्लाईवुड का जिस पर सूचनाएं आदि प्रदर्शित की जाती हैं उसे ही, तो इसीलिए इस बुलेटिन बोर्ड का नाम है कौन सा, सूचना पट। उसके बाद अगले की हम चर्चा करते हैं फ्लेनल बोर्ड। ये फ्लेनल बोर्ड है, यहाँ पर आप देखेंगे कि ये जो प्लाईवुड जो होती है उस प्लाईवुड के ऊपर ये जो आप नीला नीला ये जो देख रहे हैं वो एक वस्त्र है, रोएदार वस्त्र, रोएदार वस्त्र मतलब प्लाईवुड के ऊपर कोई रोएदार वस्त्र को गोंद से चिपका दिया जाता है और फिर उस बोर्ड को जो गोंद से चिपका करके जो बोर्ड तैयार किया जाता है उसे कहते हैं हम फ्लेनल बोर्ड। यह बोर्ड प्लाईवुड अथवा किसी भारी कार्डबोर्ड पर गोंद से चिपकाया हुआ, यहाँ ध्यान देंगे खादी का कपड़ा होता है, मतलब खादी के कपड़े से चिपका करके फिर बनाया जाता है, जो कि एक सम धरातल पर चिपकाया जाता है, प्लेन जो होता है उस पर चिपकाया जाता है। कार्डबोर्ड के छोटे छोटे टुकड़ों पर तैयार चित्रों को फ्लेनल बोर्ड पर चिपकाया जाता है। ये बोर्ड भी श्यामपट्ट की तरह ही होते हैं। इन पर विभिन्न समाचार पत्रों अथवा पत्रिकाओं से चित्र, फोटो, चार्ट बनाकर या ग्राफ आदि काट करके फिर इन पर चिपकाया जाता है। एक बात और, जो हम बुलेटिन बोर्ड की बात कर रहे थे, बुलेटिन बोर्ड में तो उन पिनों के द्वारा पिन लगा करके फिर विषय वस्तु को वहाँ सूचनाओं आदि को लगाया जाता है। इस पर फ्लेनल बोर्ड पर होता क्या है, वो पिन के बजाय जो भी चित्रों की आकृतियाँ जो काटी हुई होती हैं वे यहाँ गोंद के माध्यम से चिपका दी जाती हैं और फिर जैसे ही उनको वापस उतारा जाता है तो इनके जो रोए होते हैं साथ में वो ही निकल कर के आते हैं, इसलिए ये बोर्ड खराब होने के चांस कम रहते हैं। तो आप इसके इन पर गोंद के द्वारा चिपकाया जाता है, वहाँ पर जो ड्राइंग पिन्स थे उनके माध्यम से ये इस रूप में। तो ये अपना जो था दृश्य साधन वह है फ्लेनल बोर्ड, ठीक। उसके बाद में <clears throat> भित्ति पत्रिका, ये भी एक दृश्य साधन है। भित्ति पत्रिका भी क्या है, दृश्य साधन है। इसमें जो भित्ति पत्रिका का मतलब ये है, भित्ति का कहते हैं दीवार को, ठीक है, अर्थात कक्षा कक्ष की दीवार पर या विद्यालय की दीवार पर छात्रों के द्वारा छात्रों के द्वारा जो भी आकृति आदि जो बनाई हुई है, जो रचना लिखी हुई है, उनको चिपका देना ही क्या कहलाता है, भित्ति पत्रिका कहलाता है। जैसे हम बात करें छात्रों में सृजनात्मक शक्ति व मौलिक चिंतन का विकास करने हेतु विद्यालयों में पत्रिका लेखन व प्रकाशन पर बल दिया जाता है। छात्रों से पत्रिका लिखाओ और उनको प्रकाशित करो, प्रदर्शन में लाओ, इस पर विशेष बल दिया जाता है। जब छात्रों की स्वरचित रचनाओं को कक्षा की दीवारों पर तथा कक्षा के बाहर बरामदे आदि की दीवारों पर प्रदर्शित किया जाता है तो वे भित्ति पत्रिका कहलाती हैं। मतलब छात्रों की, अब आप यहाँ देख रहे हैं कि कक्षा की दीवार पर छात्रों के द्वारा रचित जो रचनाएं हैं उनको चिपकाया गया है। तो ये जो रचनाएं हैं जो छात्रों ने लिखी हैं उनको दीवार पर चिपकाया गया, तो उसी को हम क्या नाम देंगे, भित्ति पत्रिका नाम देंगे, ठीक है। अब ये तो सामान्य दृश्य साधन थे। अब जो आगे हम चर्चा करें ये है यांत्रिक दृश्य साधन, मतलब जिनमें विद्युत आदि की जरूरत होती है, ऐसे यांत्रिक साधन जो हैं वे, ये भी जो चित्र विस्तारक यंत्र हैं ये यांत्रिक जो हैं, आप ऐसे कहेंगे यांत्रिक दृश्य साधन, यांत्रिक दृश्य साधन है चित्र विस्तारक यंत्र, जिसको अंग्रेजी में एपिडायस्कोप कहते हैं। इस यंत्र के माध्यम से, इस यंत्र के माध्यम से होता क्या है, इसमें छोटे छोटे चित्रों, मानचित्रों, पोस्टरों आदि को पर्दे पर बिना स्लाइड बनाए हुए ही बड़ा करके दिखाया जाता है। इन चित्रों के माध्यम से, इन इन जो उपकरणों के माध्यम से हैं, जो छोटे चित्र होते हैं, मानचित्र होते हैं, पोस्टर होते हैं, इनमें स्लाइड नहीं होती, उन्हीं को सामने रख करके और इनके अंदर फिर उसके जो प्रकाश आदि डाल करके जो छोटे छोटे चित्र हैं उनको स्क्रीन पर, पर्दे पर बड़ा करके दिखाया जाता है। तो इस यंत्र को कहा जाता है कौन सा? एपिडाइस्कोप। देखो साथ सीधा ही नाम लिखा है चित्र विस्तारक यंत्र, अर्थात चित्र का विस्तार करते हुए चित्र को बड़ा करके फिर दिखाने वाला यंत्र जो है वो कहलाता है चित्र विस्तारक। शर्त क्या है? शर्त यह है कि इनमें स्लाइडों का प्रयोग नहीं होता है, बिना स्लाइडों के माध्यम से ही इनमें चित्रों को बड़ा करके दिखाया जाता है। और इसमें जो चित्र होते हैं वे ध्वनि रहित तो होते हैं, अर्थात सिर्फ इनमें जो चित्र हैं उनको हम देख सकते हैं, उनमें ध्वनियाँ आदि सुन नहीं सकते। Sanskrit भाषा शिक्षण में अशुद्धियों को समझाना, काव्यों के मुख्य अंशों की व्याख्या करना तथा रचना शिक्षण और कथा शिक्षण में इस चित्र का प्रयोग किया जा सकता है। तो ये तो था चित्र विस्तारक यंत्र, जिसको हम एपिडाइस्कोप कहते हैं। अब उसके बाद जो प्रक्षेपण यंत्र है, प्रक्षेपण यंत्र तीन भागों में बांटा गया है, जिसमें पहला तो है ओवरहेड प्रोजेक्टर, जिसको कहते हैं उन्नत शीर्ष प्रक्षेपिका। इसमें होता क्या है, <clears throat> इस प्रकार के प्रोजेक्टर में पारदर्शिकाओं का प्रयोग किया जाता है। शेष कार्य एपिडाइस्कोप की तरह ही होता है। इनके द्वारा किसी पाठ की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि को समझाने में होती है। जैसे आप कक्षा कक्ष में देखे होते हैं कि कक्षा कक्ष में जो प्रोजेक्टर लगे होते हैं, इनमें जो है स्लाइड वगैरह लगी हुई होती हैं और फिर उन्हीं स्लाइडों के माध्यम से पर्दे पर जो है उसको विस्तृत करके, पर्दे पर विस्तृत करके फिर उनको दिखाया जाता है। तो इस आधार पर आप ऐसे कहें जो होंगे वे होंगे कौन से, ओवरहेड प्रोजेक्टर। जैसे कि आप इस चित्र में देख रहे हैं कि यहाँ आप देखेंगे कि यहाँ प्रोजेक्टर लगा हुआ है और उससे स्क्रीन पर विस्तृत करके उसको दिखाया जा रहा है। तो आप ऐसे कहेंगे ओवरहेड प्रोजेक्टर उन्नत शीर्ष प्रशिका, स्लाइडों के माध्यम से किसी चित्र आदि को फिर विस्तृत करके दिखाना, वो हो गया कौन सा, ओवरहेड प्रोजेक्टर। ठीक इसी प्रकार आता है एक film strip projector. Film strip projector <clears throat> इसमें होता क्या है, जैसे आप सामान्यतः ऐसे कहें कि हम कोई टीवी में कहीं पर भी हम नेगेटिव फिल्म्स जहाँ देख रहे हैं, नेगेटिव फोटोज़ की एक लड़ी होती है, वो उसे फिल्म स्ट्रिप कह सकते हैं आप। वो क्या होते हैं, इस, इसके अंदर लगाई जाती हैं और फिर उनको लेंसों के माध्यम आदि से फिर जो क्रमबद्ध रूप से जो फोटो हैं उनको स्क्रीन पर विस्तृत करते हुए दिखाया जाता है, वो फिल्म स्ट्रिप प्रोजेक्टर होता है। इसमें होता क्या है, फिल्म स्ट्रिप का अर्थ क्या है, फिल्म पट्टियां, अर्थात वे लंबी लंबी पट्टियां जिन पर एक निश्चित निश्चित क्रम अथवा लड़ी के रूप में अनेक फोटोग्राफ होते हैं। इस प्रोजेक्टर द्वारा किसी एक घटना से संबंधित अनेक चित्रों को प्रदर्शन करके उसका पूरा बिंब छात्रों के समक्ष प्रस्तुत किया जाता है। इसका एक सरल सा एग्जाम्पल हम हमारे खुद के लिए लेते हैं। आप जब बचपन में छोटे थे, मेलों में जाते थे, तो मेलों में एक छोटा कैमरा होता था, उसको आप घुमाते हुए देखते थे, उसमें जो फोटो हैं वो क्रमबद्ध रूप से चलती रहती थी। उसी के आधार पर आप इसको समझ सकते हैं। मतलब इसमें कुछ जो नेगेटिव्स जो फिल्म्स जो हम जिन्हें कहते हैं वे इसमें लगा दी जाती हैं और फिर उनके माध्यम से ये जो फोकस हैं वो पर्दे पर आदि पर डाल करके फिर जो चित्र आ रहे हैं उनको विस्तार करते हुए इसमें दिखाया जाता है। तो इसमें देखो एपिडाइस्कोप था चित्र विस्तारक, उसमें स्लाइडें फोटो वगैरह नहीं होती हैं, सीधे ही चित्र होते हैं, उन्हीं चित्रों को उसमें लगा करके फिर विस्तार करके बता दिया जाता है बिना स्लाइडों के द्वारा। ओवरहेड प्रोजेक्टर की बात हमने की तो उसमें स्लाइडों का प्रयोग किया जाता है और स्लाइडों के माध्यम से चित्रों को विस्तारित करके दिखाया जाता है। इसमें जो है वो एक ही घटना से संबंधित अनेक चित्र होते हैं, वे भी क्रमबद्ध तरीके से होते हैं और फिर उन चित्रों के द्वारा उन चित्रों को ही विस्तृत करके फिर इनके द्वारा दिखाया जाता है। तो ये हो गया कौन सा, फिल्म स्ट्रिप प्रोजेक्टर। उसके बाद <clears throat> तीसरा जो प्रक्षेपण यंत्र है वह है स्टेरियोस्कोप, आकृति विस्तारक यंत्र। ये क्या होता है, किसी प्राकृतिक दृश्य अथवा ऐतिहासिक स्थल को मूर्त रूप देने में यह यंत्र उपयोगी होता है। कथा शिक्षण व रचना शिक्षण में यह सर्वाधिक उपयुक्त होता है। अर्थात इसमें भी जो ऐतिहासिक या भौगोलिक स्थल जो होते हैं उनको इनके माध्यम से विस्तृत करते हुए दिखाया जाता है। तो ये <clears throat> सामान्यतः अपन ने आज की जो क्लास हुई है उसमें दृश्य साधन कौन-कौन से हैं हमने उनकी चर्चा की थी। तो दृश्य साधन में हमने एक बार फिर से रिपीट कर लेते हैं इन सबको, तो ध्यान देंगे आप। सबसे पहले हमने बात की थी चित्र की, कि जो दृश्य साधन है, तो सबसे पहले तो हमने बात की चित्र की। चित्र के द्वारा अमूर्त वस्तु उसकी संकल्पना है जो मूर्त होती है। फिर उसके बाद में नंबर दो पर हमने की बात मानचित्र की। मानचित्र के लिए कहा किसी स्थान के, किसी नगर की भौगोलिक स्थिति को समझाने के लिए मानचित्र का प्रयोग किया जाता है, जैसे कि आप इन चित्रों में देख पा रहे हैं। फिर उसके बाद तीसरा अपन ने जो चर्चा की वह थी रेखा चित्र की। आप ऐसे कहें किसी आकृतियों को रेखाओं के माध्यम से बना करके फिर स्पष्ट करना, संज्ञा, संधि, समास, प्रत्यय आदि के जो भेद आदि है उनको रेखा चित्रों के माध्यम से स्पष्ट करना। फिर उसके बाद अगला जो हमने चर्चा की तो चार्ट, ठीक इसी प्रकार मॉडल, आगे आप कह सकते हैं पाठ्य पुस्तक, फिर संग्रहालय, फिर आप कहेंगे बुलेटिन बोर्ड, फ्लेनल बोर्ड, इसी प्रकार भित्ति पत्रिका, चित्र विस्तारक यंत्र, इसी प्रकार आप ऐसे कहेंगे overhead projector, film strip projector और स्टीरियोस्कोप, आकृति विस्तारक यंत्र। ये अपन ऐसे कहें दृश्य साधन थे। तो दृश्य साधनों को दो भागों में बांटा गया है, सामान्य दृश्य साधन और यांत्रिक दृश्य साधन। उसके बाद अगला जो अपन, अगली जो अपनी क्लास होनी है उस क्लास में हम बात करेंगे श्रव्य साधनों की, और श्रव्य साधनों से संबंधित जो जो प्रश्न आए हैं हम उनकी चर्चा करेंगे। जय हिंद, जय भारत।